Hello friends, welcome to varsha's kitchen. आज मैं लेके आई हूँ चटपटे jeera Aaloo ki recipe. तो बहुत ही टेस्टी बनते हैं, दाल चावल पूड़ी पराठे किसी के साथ भी खाइए, बहुत ही अच्छे लगेंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए पंद्रह सोलह मैंने उबले हुए आलू लिए, उबाल के ठंडा कर लिया है। अब आलू को हम इस तरह से दो दो पीस में काट लेते हैं। तो आलू थोड़े छोटे हैं इसलिए मैं दो पीस कर रही हूँ। अगर आलू आपका बड़ा है तो तीन पीस या चार पीस भी कर सकते हैं, पर थोड़े बड़े ही रखिएगा जिससे आलू देखने में खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो इस तरह से सारे आलू मैंने काट कर प्लेट में रख लिए हैं। अब एक कढ़ाई में डेढ़ बड़ा चम्मच सरसों का तेल डाल लेते हैं और तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। तेल के गर्म होते एक चम्मच जीरा डालेंगे और आधा चम्मच कुटा साबुत धनिया और थोड़ी सी हींग डाल लेते हैं और इन्हें हम बराबर चलाते हुए जीरा धनिया का कलर चेंज होने तक भून लेंगे। तो जीरा अच्छे से भुन गया है। जो मैंने आलू काट के रखे हैं सभी आलू को इसमें डाल लेते हैं। तो आलू को अभी हम इसी तरह से तेल में बराबर चलाते हुए दो मिनट करीब भूनेंगे। तो अभी मैं मसाले इसमें ऐड नहीं किए हैं और इसी तरह से आलू को बराबर चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे। तो देखिए आलू बढ़िया से हमारे भुन चुके हैं और कितने अच्छे लग रहे हैं। अब इसमें आधा चम्मच काला नमक डालेंगे, आधा चम्मच सफ़ेद नमक, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और आधा चम्मच धनिया पाउडर, चौथाई चम्मच भुना जीरा और एक चम्मच अमचूर पाउडर डालेंगे और आधा चम्मच हल्दी पाउडर कलर के लिए। अब सभी मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करते हुए मसालों को हम एक से डेढ़ मिनट भून लेंगे। तो वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो देखिए सारे मसाले अच्छे से भुन गए हैं। अब एक हरी मिर्च बारीक टुकड़ों में कटी डालेंगे और एक इंच अदरक जिसको भी मैंने बारीक काट लिया है, तो इस टाइम पे डालेंगे तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो इस तरह से इनको भी मिक्स करते हुए आधा मिनट करीब भून लेते हैं। तो जीरा आलू हमारे अच्छे से भुन चुके हैं। टेक्सचर देखिए कितना बढ़िया इसका आया है। लास्ट में दो चम्मच हरा धनिया पत्ती डाल लेंगे तो खाने में टेस्ट और भी बढ़ जाएगा। धनिया को भी अच्छे से जीरा आलू के साथ मिक्स कर लेंगे और गर्मा गर्म जीरा आलू को सर्व करेंगे। तो दाल चावल रोटी पूड़ी पराठे किसी के साथ भी खाइए, बहुत ही टेस्टी लगेंगे। Thank you for watching my video.